घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हाथों से उखड़ती हुई स्किन के घरेलू उपचारों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, मानव शरीर की स्किन कई परतों में होती है, लेकिन ऊपर की दो मुख्य परतें होती हैं। नीचे वाली जो परत है उसमें पसीना बनता है और इसके अलावा नसें भी ठीक इसी परत के नीचे होती हैं। उसके नीचे फैट की परत होती है, यानी चर्बी की परत होती है। हाथ से स्किन की परत का उखड़ना हर किसी के साथ होता है, लेकिन जब यह कभी यह किसी के साथ होता है तो गुस्सा भी आता है, क्योंकि हाथ देखने में बहुत भद्दे लगते हैं, ख़राब लगते हैं। हर इंसान को अपनी ज़िंदगी में ये समस्या कभी ना कभी हो जाती है। यह कोई बीमारी नहीं है, इसलिए इसको ठीक होने का इंतज़ार करना ही पड़ता है। दरअसल हाथ की स्किन, खासकर उंगलियों के पास की स्किन, बहुत नाजुक और सेंसिटिव होती है। सॉफ्ट और सेंसिटिव स्किन होने के चलते हाथों में इन्फेक्शन तेज़ी से फैलता है। दोस्तों, एलर्जी स्किन के ड्राई होने की वजह से, स्किन के सूख जाने की वजह से या केमिकल के इस्तेमाल करने और विटामिन बी की कमी से हाथ से स्किन उखड़ने लगती है। अगर यह बहुत तेज़ी से फैल रही है तो आप किसी भी डॉक्टर से संपर्क कर सकते हैं। अन्यथा जो घरेलू उपचार आज हम आपको बता रहे हैं, उनका इस्तेमाल करके भी इस समस्या से आप बहुत आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आप गर्म पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। गुनगुने पानी में कुछ देर तक हाथ डुबोकर रखें। कुछ देर बाद नरम कपड़े से हाथों को पोंछ लें और फिर मॉइस्चराइजर लगा लें। इससे हाथों में नमी बनी रहेगी। नमी बने रहने से स्किन से जुड़ी कोई समस्या नहीं होगी। जब आपके शरीर में पानी की कमी होती है तो स्किन प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। दूसरा उपाय है, आप जैतून का तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके हाथों की स्किन उतर रही है तो इसमें जैतून का तेल बहुत ज़्यादा कारगर साबित होता है। जैतून का तेल अच्छे मॉइस्चराइजर का काम करता है। इससे आपके हाथों में नमी बनी रहेगी और धीरे-धीरे ये समस्या आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा आपको पानी भी खूब पीना है। जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि स्किन से संबंधित ज़्यादातर समस्याएं, ज़्यादातर प्रॉब्लम शरीर में पानी की कमी से होती है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। पानी पीने से शरीर में नमी की मात्रा बनी रहती है, साथ ही बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन भी होता रहता है, यानी बॉडी की सफाई भी होती रहती है।
इसके अलावा आप दूध और खीरे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों, शरीर के जिस हिस्से से स्किन उतर रही है, वहाँ दूध और खीरे के टुकड़े से मसाज करें। आप पहले दूध, कच्चा दूध होना चाहिए, बिना उबला हुआ। दूध अपने हाथ के ऊपर लगा लें या जहाँ से स्किन उखड़ रही है वहाँ पर लगाएँ और उसके बाद छोटा सा टुकड़ा खीरा कर लें और उसके ऊपर हल्के से मसाज करते रहें। इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा आपको। खीरे में पानी की बहुत मात्रा होती है और यह अच्छा मॉइस्चराइज़र माना जाता है जो स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। खाने की यदि हम बात करें तो दोस्तों, इसमें प्रोटीन आप शामिल करें अपने खाने में, क्योंकि टिश्यू के निर्माण में प्रोटीन की बड़ी भूमिका होती है। स्किन उतरने के साथ टिश्यू बर्बाद होता है। जल्दी रिकवरी के लिए खाने में प्रोटीन की मात्रा बढ़ाएँ ताकि आपकी ये समस्या जड़ से ही ख़त्म हो जाए। दोस्तों, ये थे स्किन उखड़ने के बहुत ही कारगर और बहुत ही अच्छे उपाय जिनको आप करके इस समस्या से बहुत आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, ये उपाय ऐसे हैं जिनके कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि हमने ऐसी कोई केमिकल वाली चीज़ आपको नहीं बताई है जिसकी वजह से आपको नुकसान हो सकता है। आप इन घरेलू उपायों का इस्तेमाल कर सकते हैं और हाथ की ये उखड़ती हुई स्किन, इस प्रॉब्लम से आप हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा ये वीडियो और बताया गया नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।